Welcome to math axis. तो आज का जो वीडियो है इसमें हम लोग CBSE क्लास टेंथ के R S Aggarwal exercise 2A के क्वेश्चन नंबर फोर्टीन थर्टीन से आगे हम लोग सॉल्व करेंगे। पिछले वीडियो में मैंने आपको rs aggarwal के क्वेश्चन नंबर वन टू ट्वेल्व का सॉल्यूशन बता दिया था। अब हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं थर्टीन से लेकर के ट्वेंटी वन तक का सॉल्यूशन। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन हमें दिया है कि if alpha and beta are the zero of the polynomial p x two x square plus five x plus k satisfying the relation alpha square plus beta square plus alpha into beta is equals twenty one upon four, then find the value of k। हमें k की वैल्यू को फाइंड करना है। तो देखिए एक रिलेशन हमें पढ़ाया जाता है कि अगर कहीं पे जब आप लोग वन टू ट्वेल्व क्वेश्चन सॉल्व किए होंगे तो आपने देखा होगा कि अगर हमें एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल गिवन है जो कि है a x square a x square plus b x plus c is equals to zero, अगर हमें यह एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल गिवन है और हमें बताया जा रहा है कि अल्फा एंड बीटा इसके क्या हैं, are zeros are zeros, then हमें क्या पढ़ाया गया था उसमें कि sum of roots alpha plus beta क्या होता है minus b upon a and product of roots alpha into beta होता है सी अपॉन ए। ठीक है, तो इसी रिलेशन को यूज करके हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टीन को सॉल्व करने वाले हैं। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन में हमें दिया है कि देखिए आप इस इस रिलेशन को आप अच्छे से याद कर लें। बी मतलब क्या होता है coefficient of x and a मतलब क्या है coefficient of x square and c मतलब क्या है कांस्टेंट टर्म और ए दोबारा ए का मतलब क्या है कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर। तो ये रिलेशन आपको अच्छे से आना चाहिए क्योंकि बाकी जो भी क्वेश्चन हैं इसी को यूज करके इन्हें सॉल्व किया गया है। तो थर्टीन में हमें दिया है कि alpha and beta the zero of the polynomial this, find the value of k। तो पहले तो हम लोग हमें जो पॉलिनोमियल पी एक्स गिवन है उसको हम नोट कर लेते हैं जो कि है two x square plus five x plus k, और बताया जा रहा है कि अल्फा और बीटा क्या है इसके जीरोज हैं, alpha and beta are their zeros. तो जीरोज का मतलब क्या है कि alpha plus beta sum of zero alpha plus beta क्या हो जाएगा तो माइनस बी, यानी माइनस बी का मतलब क्या है कि minus five upon coefficient of x square two, and alpha into beta क्या आ जाएगा तो ये आ जाएगा हमारा constant term k by two, k by two. तो दो चीज़ें हमें मिल गई कि अल्फा प्लस बीटा जो आ गया minus five by two and alpha into beta आ गया के अपॉन टू। ठीक है, दो चीज़ें हमें मिल गई और हमें गिवन है कि जो ये है ये alpha square plus beta square plus alpha into beta ये क्या गिवन है ट्वेंटी वन बाई फोर, ये हमें गिवन है। ठीक है, तो हमें पहले तो हमें इसकी वैल्यू पता करनी पड़ेगी alpha square plus beta square की वैल्यू क्या आएगी। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए हम इसका होल स्क्वायर कर देंगे। क्या कर देंगे, जो हमें गिवन है, हमें क्या गिवन है कि alpha plus beta is equals to में माइनस फाइव बाई टू, इसी का हम होल स्क्वायर ले लेंगे, स्क्वायरिंग बोथ साइड। ठीक है, तो हमें क्या मिल जाएगा, जब इसका हम स्क्वायर करेंगे तो हमें मिल जाएगा alpha square plus beta square plus two times alpha into beta is equals to में ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव एंड टू का स्क्वायर फोर, ये हमें मिल जाएगा। अब क्या होगा कि हम लोग यहाँ क्या पुट करेंगे, alpha square plus beta square की वैल्यू हमें फाइंड करनी है, तो alpha square plus beta square is equal to में क्या आ जाएगा, twenty five by four minus two times alpha into beta, यानी कि alpha square plus beta square equals to क्या आ जाएगा, twenty five by four minus में टू अल्फा इंटू बीटा की वैल्यू क्या है, तो k by two, k by two, तो टू से टू कैंसिल, यानी कि alpha square plus beta square की वैल्यू आ गई twenty five by four minus k, minus का के। अब हमें जो रिलेशन दिया गया है उस रिलेशन में जो हमें क्या गिवन है कि alpha square plus beta square plus में alpha beta is equal twenty one upon four, इसमें हम इसकी वैल्यू को पुट करेंगे, इसकी वैल्यू को यहाँ पे हम पुट कर देंगे। तो जब यहाँ पे हम पुट करेंगे इसके प्लेस पे alpha square plus beta square के प्लेस पे, तो क्या पुट होगा, twenty five by four minus k plus में प्लस में क्या पुट होगा, अल्फा प्लस बीटा के प्लस में पुट होगा k upon two is equals to में क्या दे रखा है, ट्वेंटी वन बाई फोर, ये हमें दे रखा है, ठीक है। तो हमें क्या फाइंड करना है, तो हमें तो पहले इसे सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हो जाएगा ट्वेंटी फाइव बाई फोर, जब इनका हम एलसीएम इसको हम लिख रहे हैं ट्वेंटी वन अपॉन फोर और इसका हम साइड चेंज कर दें तो ये हो जाएगा k minus k upon two, k minus k upon two, ठीक है। Then अब जब इसको हम एलसीएम लेकर सिंप्लीफाई करेंगे इनको, तो ये हो जाएगा twenty five by four and twenty one by four का एलसीएम फोर, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव माइनस ट्वेंटी वन और यहाँ पे आ जाएगा two k minus k by two, two k minus k by two, ठीक है। तो then ये क्या हो जाएगा, तो ये आ जाएगा फोर बाई फोर और यहाँ पे आ जाएगा के बाई टू, यानी कि ये आ गया आपका, यहाँ मैं इसको लिख रहा हूँ फोर बाई फोर यानी कि वन, और ये हो गया के अपॉन टू, तो के की वैल्यू आ गई टू। तो ये था क्वेश्चन नंबर थर्टीन का सॉल्यूशन। आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, ये सॉरी ये क्वेश्चन का सॉल्यूशन आप सभी को अच्छा लगा होगा। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ आप समझते चलें। बाकी जो भी ये क्वेश्चन है अगर आप कहेंगे तो इनका मैं पीडीएफ सॉल्यूशन आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप जाकर के वहाँ पर इसको देख लें। तो नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में हमें दिया है कि find the quadratic polynomial, find the quadratic polynomial sum of whose zeros is eight and their product is twelve and hence find the zero of the polynomial, hence find the zero of the polynomial. तो देखिए जब भी, भी हमें क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल फॉर्म करने का जो फार्मूला होता है, पहले हम इसको समझ लें कि कभी भी हमें दिया जाए क्वाड्रेटिक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल हमें फॉर्म करने के लिए बोला जाए तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल फॉर्म करने का जो फार्मूला होता है यह होता है एक्स स्क्वायर माइनस में alpha plus beta into x plus में अल्फ़ा इंटू बीटा। इसका मतलब ये होता है कि अल्फ़ा प्लस बीटा का मतलब क्या हुआ कि sum of zeros and alpha into beta का मतलब क्या हुआ प्रोडक्ट। इसका मतलब होता है sum of zeros सम ऑफ जीरोस, और इसका मतलब होता है तो प्रोडक्ट, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, ठीक है। तो ये होता है फार्मूला, इसको आप याद रख लें। तो क्वेश्चन नंबर 14 में इसी फार्मूले को यूज़ करके हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। तो क्वेश्चन नंबर 14 में हमें दिया है कि सम ऑफ जीरोस कितना दे रखा है, तो आप अगर ध्यान से पढ़ेंगे तो क्वेश्चन नंबर 14 में हमें दे रखा है सम ऑफ जीरो 8 है और इसका प्रोडक्ट 12 है, यानी कि सम ऑफ जीरोज हमें गिवन है 8 और प्रोडक्ट ऑफ जीरोज हमें गिवन है 12। तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल क्या हो जाएगा, तो जो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बनेगा x square minus eight into x plus twelve, यानी कि ये क्या हो जाएगा x square minus eight x plus twelve, ये हमारा क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल फॉर्म हो जाएगा, ठीक है। ये हमारा क्या हो जाएगा, क्वाड्रेटिक का पॉलिनोमियल फॉर्म हो जाएगा। अब इसे हमें क्या करना है, इसका हमें जीरो फाइंड करना है, तो इसे हमें फैक्टराइज करके इसे हमें स्प्लिट करके जीरोस फाइंड करना होगा। तो लाइए हम लोग इसको जीरोस फाइंड कर लेते हैं। तो हमें दे रखा है x square minus eight x plus twelve, तो इसको हम कैसे स्प्लिट करेंगे, तो हम क्या करेंगे, हम जानते हैं कि फोर सिक्स टू या क्या होता है कि ट्वेल्व होता है, और सिक्स प्लस टू क्या होगा तो एट आ जाएगा। तो इसको हम स्प्लिट कर सकते हैं x square minus six x minus two x plus twelve, यानी यहाँ पे अगर हम एक्स कॉमन लें तो एक्स माइनस सिक्स, और यहाँ पे माइनस टू कॉमन लें एक्स माइनस सिक्स, तो एक्स माइनस टू आ गया और ये आ गया एक्स माइनस सिक्स। तो इसके दो जीरो हो जाएंगे, दो फैक्टर आ गए, तो, तो x minus two is equal to zero और x minus six equal to zero, तो एक्स इक्वल टू आ गया टू और एक आ गया एक्स इक्वल टू सिक्स, तो इसके दो जीरो आ गए, जीरो जार टू कॉमा सिक्स, ठीक है। देन नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 15, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 15। तो 15 में हमें दिया है find a quadratic polynomial whose sum of zero is zero and their product is one and their product is minus one, ठीक है। तो सेम सम ऑफ जीरो क्या दिया है, तो सम ऑफ जीरोज हमें दिया है जीरो और product of zeros, product of zeros हमें दिया है कितना, minus one. Sum of zero हमें दिया है जीरो और प्रोडक्ट ऑफ जीरो दिया है माइनस वन। तो इसके लिए हमें क्या करना है, हमें फाइंड करना है कि आखिर वह क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल क्या होगा। तो पॉलिनोमियल फॉर्म करने का फार्मूला क्या है, तो पॉलिनोमियल क्या हो जाएगा अपने पास, तो अपने पास पॉलिनोमियल होगा x square minus alpha plus beta, short form में लिख रहा हूँ, into x plus alpha beta. तो अल्फा प्लस बीटा मैंने क्या बताया है, सम, और अल्फा इंटू बीटा मतलब क्या होता है, प्रोडक्ट, यानी कि क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल क्या हो जाएगा x square minus zero into x plus minus one, जो कि हो जाएगा x square zero into x का मतलब क्या होता है जीरो, उसको लिखने का कोई मतलब नहीं है, और प्लस और इंटू माइनस क्या होगा माइनस वन। तो ये आ गया आपका रिक्वायर्ड क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। और हमें क्या करना है, तो हमें इसके जीरोस को फाइंड करना है। क्या फाइंड करना है, इसके जीरोस को फाइंड करना है। तो हम इसको फैक्टराइज कर देंगे एक्स स्क्वायर माइनस वन, तो इसको हम लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, यानी क्या हो जाएगा, तो एक बार एक्स माइनस वन और एक बार एक्स प्लस वन, तो इसके दो जीरो आ जाएंगे, x minus one equal to zero और एक आ जाएगा x plus one equal to zero, तो एक्स इक्वल टू आ गया वन और एक्स इक्वल टू आ गया माइनस वन, तो इसके दो जीरो ये आ गए, ठीक है। तो नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 16। नेक्स्ट क्या है क्वेश्चन नंबर 16।
क्वेश्चन नंबर 16 में दिया है कि find the quadratic polynomial sum of zeros is five by two and their product is one, and their product is one, ठीक है, and also find the zero of the polynomial. तो देखिए सिंपल सा फार्मूला है कि हमें यहाँ दे रखा है 16 में भी sum of zeros, sum of zeros क्या दे रखा है, तो दे रखा है फाइव बाई टू और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस दे रखा है हमें कितना, तो वन दे रखा है। तो quadratic polynomial, required quadratic polynomial क्या हो जाएगा, तो रिक्वायर्ड क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल हो जाएगा x square minus alpha plus beta into x, यानी सम ऑफ जीरोस और plus alpha into beta product जो कि हो जाएगा x square minus five by two into x plus one. तो यहाँ हम क्या करेंगे, सिंपली हम टू का एलसीएम ले लेंगे, तो ये हो जाएगा two into one, two x square minus five x और टू वन या टू, यानी कि रिक्वायर्ड क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल क्या आ जाएगा। देखिए हमें यहाँ पे जो ये टू है डिनोमिनेटर है इसको हटा लेना है, तो रिक्वायर्ड क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल आएगा two x square minus five x plus two. ये हमारा क्या है, रिक्वायर्ड क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। अब जो इसके दो जीरोस फाइंड करने हैं इनको आप लोग खुद ही कर लें स्प्लिट करके, या फिर लाइव मैं कर ही देता हूँ। इनको आप पहले आप कोशिश करें खुद से सॉल्व करने का, अगर ना कर पाएँ तभी इसको आगे आप देखें। तो हमें जानते हैं क्या करना होता है, टू का इसमें मल्टीप्लाई, टू टू ज़ा फोर, तो हमें दो ऐसे नंबर फाइंड करने हैं कि जिनका मल्टीप्लाई करने पे फोर आए और जिनको प्लस या माइनस करने पे क्या आ जाए, तो बीच का टर्म जो रखा है फाइव, ठीक है। तो इसको हम लिख सकते हैं two x square minus four x minus x plus two, क्यों, क्योंकि फोर वन जा होता है फोर और फोर प्लस वन क्या होगा, फाइव हो जाएगा, और क्योंकि साइन माइनस का चाहिए इसीलिए हम दोनों को क्या लिखे हैं, माइनस नोट किए हैं। तो यहाँ पे हम एक्स टू एक्स कॉमन लेंगे तो हो जाएगा एक्स माइनस टू, और यहाँ पे हम माइनस वन कॉमन लेंगे एक्स माइनस टू, तो टू एक्स माइनस वन और एक आ गया एक्स माइनस टू। तो रिक्वायर्ड जीरोस क्या हो जाएंगे कि two x minus one equal to zero हो जाए या फिर x minus two equal to zero हो जाए, तो एक्स इक्वल टू आ जाएगा वन बाई टू और एक्स इक्वल टू आ जाएगा टू, ठीक है। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का सॉल्यूशन। देन नेक्स्ट है question number seventeen, question number seventeen. तो सेवनटीन में दिया है find the quadratic polynomial whose zeros are two and minus six and verify the relation between the coefficient and zero of the polynomial. तो देखिए अब यहाँ यहाँ पे हमें अब जीरोस दे रखा है, उनका सम, और अभी तक जो क्वेश्चन आपने देखा है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, फिफ्टीन एंड सिक्सटीन, उसमें हमें सम और प्रोडक्ट देता था, इसमें हमें बस जीरो दे रखा है कि पहला जीरो यानी कि अल्फा आपको दे रखा है कितना, क्वेश्चन नंबर सिक्स सेवनटीन में कि अल्फा दे रखा है हमें टू, एक जीरो हमें दे रखा है टू और दूसरा दे रखा है माइनस सिक्स, यानी कि अब हमें जीरोस दे रखे हैं तो इनको यूज़ करके पहले हमें क्या फाइंड करना होगा, तो पहले हमें सम और प्रोडक्ट पता करना होगा और देन उसको हमें सॉल्व करना होगा, ठीक है। तो हमें यहाँ क्या फाइंड करने पहले तो यहाँ पे हम लोग फाइंड कर लें सम ऑफ जीरोस, तो अल्फा प्लस बीटा क्या आ जाएगा टू प्लस माइनस सिक्स जो कि हो जाएगा two plus minus six minus four and alpha into beta product क्या आ जाएगा तो टू इंटू माइनस सिक्स जो कि हो जाएगा माइनस ट्वेल्व, माइनस का ट्वेल्व क्या आ जाएगा माइनस ट्वेल्व। तो सम आ गया माइनस फोर और प्रोडक्ट आ गया माइनस का ट्वेल्व, माइनस का ट्वेल्व, ठीक है। अब हमें फाइंड करना है क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल क्या हो जाएगा, रिक्वायर्ड क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल जिसको फाइंड करने का फार्मूला होता है x square minus alpha plus beta into x plus alpha beta, alpha into beta, यानी कि x square minus alpha plus beta क्या दे रखा है माइनस फोर, तो minus four into x plus alpha into beta क्या रखा था माइनस ट्वेल्व, यानी कि x square minus minus plus plus four x minus twelve, ये हमारा क्या हो गया रिक्वायर्ड क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। अब हमें दे रखा है कि सम और क्या जो रिलेशन हमने क्वेश्चन नंबर वन टू थ्री फोर जब ये पहले वाले स्टार्टिंग के क्वेश्चन थे, जब हमें इन्हें सॉल्व करके इन्हें जीरोस फाइंड करके जो रिलेशन वेरीफाई करना था, जो हमने रिलेशन वेरीफाई किया है वो सेम चीज़ यहाँ भी करना है। हमें क्या करना है कि इनके रिलेशन को वेरीफाई करना है, इनके रिलेशन को वेरीफाई करना है। तो रिलेशन वेरीफाई कैसे करेंगे हम लोग कि सेम पहले एक बार हम दिखा देंगे कि जो जीरोज़ हैं उनका सम कितना होता है। तो सम दे रखा है माइनस फोर, तो sum of zeros, sum of zeros जो कि दे रखा है माइनस फोर, और ये किसके बराबर होता है माइनस बी अपॉन ए के। तो माइनस बी अपॉन ए का मतलब क्या हुआ कि कोफिशिएंट ऑफ एक्स, तो माइनस का फोर अपॉन में कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर जो कि दे रखा है वन, यानी कि आ गया माइनस फोर। तो पहला रिलेशन वेरीफाई। दूसरा है प्रोडक्ट ऑफ जीरोस जो कि दे रखा है माइनस ट्वेल्व, अब ये क्या होता है, ये होता है सी अपॉन ए, तो सी क्या दे रखा है माइनस ट्वेल्व बाई वन, आ गया माइनस ट्वेल्व, ठीक है। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का सॉल्यूशन। देन नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एटीन। तो क्वेश्चन नंबर एटीन में हमें दिया है कि find the quadratic polynomial whose zeros are this and this and verify the relation between their coefficients and the zero of the polynomial. तो देखिए ऑलरेडी आपके बुक में क्वेश्चन नंबर एटीन का हिंट भी दे रखा है। तो पहले क्या हमें करना है कि पहले इनका सम फाइंड करना है। तो टू अपॉन थ्री और माइनस वन अपॉन फोर को यहाँ पे ऐड किया गया, तो क्या आ गया फाइव बाई ट्वेल्व। और देन इनका प्रोडक्ट करना है, तो इनका जब प्रोडक्ट किया गया तो आ गया माइनस वन बाई सिक्स। और quadratic polynomial p x find करने का फार्मूला मैंने आपको तभी से मैं बताया है कि x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta. तो इसमें इसकी वैल्यू हम पुट करेंगे तो ये आ जाएगा। और यहाँ से हमें क्या करना है, तो यहाँ से हमें देखिए इसको मैं थोड़ा एक्सपेंड कर दे रहा हूँ।
तो यहाँ से हमें क्या करना है, यहाँ से हमें इसका एलसीएम लेके सिंप्लीफाई करना है। तो और आपको इसमें डाउट हो रहा हो तो मैं इसका एलसीएम लेके आपको सिंप्लीफाई करके दिखा देता हूँ कि यह हमारा कितना रखा था, तो यहाँ रखा था हम लोग का x square minus five by twelve x minus one by six. तो यहाँ एलसीएम हो जाएगा ट्वेल्व, और जब हम ट्वेल्व एलसीएम लेंगे तो ये हो जाएगा twelve into x, twelve x square, twelve x square minus five x, और ये सिक्स के टेबल में ट्वेल्व कितने बार में आता है, टू टाइम्स में, तो two into one minus two. तो ये आपका क्वेश्चन नंबर एटीन को हमें ऐसे सॉल्व करना है, ठीक है। तो नेक्स्ट हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। अब क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में हमें दिया है कि if x plus a is a factor of this then the value of a. बोल रखा है कि जो x प्लस ए है इसका फैक्टर है। फैक्टर होने का मतलब क्या है कि फैक्टर का मतलब क्या होता है कि हमें क्या दे रखा है नाइनटीन में कि x प्लस ए जो हमारा पी एक्स है, क्या है पी एक्स है कि two x square plus two a x plus five x plus ten इसका फैक्टर है। तो फैक्टर होने का मतलब ये है कि अगर हम x के प्लेस पे, अगर हम इसको x से x प्लस ए से हम इसको डिवाइड करें, डिवाइड करें तो रिमाइंडर क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए, तभी फैक्टर होगा, वरना फैक्टर नहीं होगा। यानी कि अगर हम क्या करें कि हम पी एक्स, जहाँ जहाँ क्वेश्चन में x लिखा है, इस क्वेश्चन में जहाँ पे भी x लिखा है वहाँ पे हम क्या करें, वहाँ पे अगर हम पुट कर दें माइनस ए, क्या पुट कर दें माइनस ए, तो इसकी वैल्यू क्या होनी चाहिए, जीरो आनी चाहिए। क्या आनी चाहिए, जीरो। आपको क्लास नाइन्थ में पढ़ाया गया होगा रिमाइंडर थ्योरम कि x प्लस ए हमें दे रखा है, तो हम क्या करें सिंपली कि x plus a is equal to zero, तो x की वैल्यू क्या आ गई माइनस ए। अब हम अगर p माइनस ए की वैल्यू फाइंड करें तो ये किसके बराबर होना चाहिए, जीरो के बराबर होना चाहिए, क्योंकि क्योंकि यह इसका फैक्टर है, यह वाला इसका फैक्टर है। तो हम क्या करें, जहां जब x लिखा है वहां क्या पुट कर दें, माइनस ए पुट कर दें। टू इंटू में माइनस ए का square plus two a into में minus a plus five into में minus a plus ten is equal to zero, यानी टू इंटू में माइनस ए का स्क्वायर ए स्क्वायर, इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो plus minus two a square minus five a plus ten is equal to zero. तो ये वाला इससे कैंसिल, यानी कि minus five a plus ten is equal to zero, तो minus five a is equal to हो जाएगा माइनस टेन, फाइव ए आ जाएगा minus ten upon minus five, a की वैल्यू आ जाएगी। तो यहाँ दोनों माइनस कैंसिल हो जाएंगे, फाइव ए हो जाएगा टेन, तो ए की वैल्यू क्या आ जाएगी ten upon five, a is equal to हो जाएगा two, a is equal to क्या आ गया टू। ये था क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का सॉल्यूशन। देन नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में हमें दिया है कि two upon three and minus three are the zero of the quadratic polynomial this, then the find the value of a and b. हमें ए एंड बी की वैल्यू को फाइंड करना है। हमें बताया जा रहा है कि टू अपॉन थ्री और माइनस थ्री बी इसके क्या हैं, जीरोज हैं। क्या हैं इसके, तो जीरोज हैं, ठीक है। तो देखिए हम इसको कैसे करेंगे कि हम जानते हैं अब जीरोज होने का मतलब क्या है कि हमें जो पॉलिनोमियल पी एक्स दिया गया है वो क्या दिया गया है, a x square plus seven x plus b, हमें यह पॉलिनोमियल गिवन है और हमें बोला जा रहा है कि टू बाई थ्री और माइनस थ्री इसके जीरोज़ हैं। तो जीरोज़ होने का मतलब क्या है कि अगर हम x के प्लेस पे और हम p टू अपॉन थ्री की वैल्यू फाइंड करें तो आंसर क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए। यानी कि हम क्या करें कि हम जहाँ जहाँ क्वेश्चन में x लिखा है वहाँ पे हम अगर टू अपॉन थ्री लिख के इसको सॉल्व करें, यानी कि a इंटू में टू अपॉन थ्री का स्क्वायर प्लस सेवन इंटू में two by three plus b, तो आंसर क्या आना चाहिए, जीरो। तो a इंटू में four upon nine plus fourteen upon three plus b is equal to क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए। तो यहाँ अगर हम एलसीएम लें तो एलसीएम क्या होगा, नाइन, ये हो जाएगा four a plus forty two plus three b is equal to zero, यानी कि क्या आ जाएगा four a plus forty two plus three b is equal to zero. यानी कि पहला इक्वेशन क्या बन जा रहा है कि four a plus three b is equal to minus forty two. ये हम लोग का फर्स्ट इक्वेशन फॉर्म हो गया, four a plus two plus three b is equal to minus forty two, ठीक है। देन अब फिर बताया गया है कि इस दूसरा जीरो इसका क्या है, तो दूसरा जीरो है माइनस थ्री, माइनस दूसरे का जीरो क्या है, माइनस का थ्री, यानी कि अब p माइनस थ्री की वैल्यू भी क्या होगी, जीरो आनी चाहिए। तो यानी कि a x square plus seven x plus b is equal to zero, यानी कि क्या होगा कि अब जहाँ जहाँ क्वेश्चन में x है वहाँ हम क्या लिख दें, माइनस थ्री, यानी कि a माइनस थ्री का स्क्वायर प्लस सेवन इंटू में minus three plus b is equal to में जीरो। तो क्या होगा, a इंटू में nine minus twenty one plus b is equal to zero, यानी कि nine a plus b is equal to twenty one. ये आ गया दूसरा इक्वेशन, ये फर्स्ट वन था, ये सेकेंड वन फॉर्म हो गया। अब इन्हीं दोनों को हमें सिंप्लीफाई करके क्या करना है कि x और a और b की वैल्यू को फाइंड करना है। तो हम क्या करें, अगर हम इस वाले इक्वेशन सेकेंड को अगर हम थ्री से मल्टीप्लाई कर दें, मल्टीप्लाई बाई थ्री, तो क्या आ जाएगा, थ्री से twenty seven a plus three b is equal to sixty three, ठीक है, twenty seven a plus three b is equal to sixty three और ये है four a plus three b is equal to minus forty two. तो हम क्या करें, इसमें से इसको माइनस कर लें, twenty seven a plus three b is equal to sixty three और ये आ गया हमारा four a plus three b is equal to minus forty two. हम माइनस करें तो माइनस का प्लस माइनस और ये माइनस, ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी थ्री ए और ये कितना आएगा तो फाइव वन जीरो फाइव, यानी ए की वैल्यू क्या आ जाएगी। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, यहाँ पे क्या होगा nine into three nine a b होगा, नाइन बी सॉरी, ये क्या होगा, पहला क्वेश्चन हम लोग का नाइन बी होगा। तो यहाँ से आप लोग सही करेंगे। पहला क्वेश्चन क्या है कि four a plus nine b equal to minus forty two है, इसको आप लोग सही कर लेंगे, एलसीएम लेने पे या नाइन बी होगा, नाइन बी, ठीक है। देन अब हमें क्या करना है कि हमारे पास दो इक्वेशन आ रखे हैं, कौन कौन से, nine a plus b equal twenty one और four a plus nine b equal to minus forty two. ये अपने पास दो इक्वेशन आ गए हैं।
हेलो, हाँ, तो अपने पास ये दो इक्वेशन दे रखे हैं, nine A plus B equal twenty one और four A plus nine B equal to minus forty two, ठीक है।
It's 1856. Hear your notification. Follow the notification on your phone to turn on notification access.
तो अब इनको हम सिंप्लीफाई करके वैल्यू फाइंड करें तो हम क्या करें, यहाँ पे अपने पास जो दो इक्वेशन आ रखे थे कौन कौन से थे, तो पहला था four A plus nine B is equals to minus forty two और दूसरा था nine A plus B is equals to में ट्वेंटी वन। तो हम क्या करें कि हम इस वाले इक्वेशन को नाइन से मल्टीप्लाई कर लें। किससे मल्टीप्लाई करें, नाइन से मल्टीप्लाई कर दें तो यहाँ क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा eighty one A plus nine B is equals to में नाइन वन जा नाइन, नाइन टू जा एटीन। अब ये अपने पास ये दो इक्वेशन आ गए जिनमें बी की वैल्यू क्या हो गई है, ये सेम आ गई है। तो हम क्या करें कि यहाँ से बी सब या फिर हाँ, अब इन दोनों को आपस में हम सब्ट्रैक्ट कर दें, आपस में सब्ट्रैक्ट कर दें, यानी कि eighty one A plus nine B equal one eighty nine और four A plus nine B minus forty two, दोनों को माइनस किया जाए तो प्लस माइनस माइनस ये आ जाएगा सेवेंटी सेवन ए और इनको जोड़ेंगे तो वन, ये आ जाएगा थ्री और ये टू, ठीक है। यानी कि ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, तो two three one upon seventy seven A is equal to आ जाएगा थ्री। ए की वैल्यू क्या आ गई, थ्री आ गई। तो बी की वैल्यू फाइंड करने के लिए हम ए की वैल्यू को पहले वाले इक्वेशन में पुट कर देंगे, जो दे रखा है nine A plus B is equal to twenty one, तो हम ए के जब पुट करेंगे तो nine into three plus B is equal to twenty one, तो बी की वैल्यू क्या आ गई, ट्वेंटी वन माइनस ट्वेंटी सेवन, तो बी आ गया आपका माइनस सिक्स, बी की वैल्यू आ गई माइनस सिक्स, तो ए हो गया थ्री एंड बी हो गया माइनस सिक्स। तो ये था क्वेश्चन नंबर, ये था क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का सॉल्यूशन। देन नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में हमें दिया है कि if the sum of the zero of the following polynomial is forty, तो find the value of k, find the value of k। तो सम ऑफ जीरो दे रखा है, तो हमें पहले जो पोलिनोमियल दिया वो x square minus eight x plus k है, हमें यह पोलिनोमियल पी एक्स गिवन है और हमें दे रखा है कि सम ऑफ जीरो यानी कि अल्फा प्लस बीटा, क्या दे रखा है, अल्फा प्लस बीटा दे रखा है फोर्टी, अल्फा प्लस बीटा दे रखा है हमें फोर्टी। तो हमें फाइंड करना है के की वैल्यू। तो अल्फा प्लस बीटा फोर्टी दे रखा है, तो alpha plus beta is equal to में क्या होता है, हम जानते हैं कि माइनस बी अपॉन ए होता है, यानी कि alpha plus beta is equal to क्या दे रखा है कि माइनस एट अपॉन वन, यानी अल्फा प्लस बीटा हो जाएगा एट, अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू क्या आ गई एट, ठीक है।
तो अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू क्या आ गई, एट आ गई। और हमें दे रखा है कि alpha square plus beta square, question में क्या दे रखा है, क्वेश्चन थोड़ा ध्यान से पढ़ा जाए तो क्वेश्चन में दे रखा है कि the sum of the square, sum of the square, square का मतलब क्या है कि alpha square plus beta square की वैल्यू हमें फोर्टी दे रखी है, तो हमें फाइंड करना है के की वैल्यू, ठीक है। तो हमें बस कुछ नहीं करना है, सिंपली इसका होल स्क्वायर कर लेना है। तो अगर इसका हम स्क्वायर करें तो alpha square plus beta square plus two times alpha into beta is equal to क्या होगा, सिक्सटी फोर। तो alpha square plus beta square हमें क्या दे रखा है, फोर्टी दे रखा है, तो फोर्टी प्लस में two times alpha beta is equal to sixty four, यानी टू टाइम्स अल्फा बीटा क्या होगा, सिक्सटी फोर माइनस फोर्टी, तो two times alpha into beta हो गया ट्वेंटी फोर, यानी अल्फा बीटा की वैल्यू क्या आ गई, ट्वेल्व। अल्फा इंटू बीटा की वैल्यू क्या आ गई, ट्वेल्व आ गई। और ये क्या होता है, जो यहाँ पे लिखा होता है वो क्या होता है, प्रोडक्ट ऑफ जीरो, यानी के की वैल्यू क्या है, ट्वेल्व, के इज इक्वल टू आ गया ट्वेल्व। तो ये था क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का सॉल्यूशन। तो आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर इसमें कोई मिस्टेक है तो आप हमें कमेंट करके बताएं, उसको सही किया जाएगा। Thank you.